हेलो बच्चों, let's read this question. The question says the U-shaped bone present at the base of buccal cavity. Buccal cavity के बेस में एक यू शेप की बोन प्रेजेंट होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम स्कल नहीं बोलेंगे, इनकरेक्ट हो जाएगा। उसको हम बोलते हैं हायोइड बोन, जो कि टंग को सपोर्ट करती है और बेसिकली, अ, जो है हमारी बकल कैविटी के बेस में प्रेजेंट होती है, ठीक है, और यू शेप की होती है, तो हायोइड बोन करेक्ट चला जाएगा। इंकस और स्टेपीज की हम बात करें तो ये दोनों ही आते हैं हमारी ईयर बोन के पार्ट से ही है, ठीक है। ईयर बोन तीन होती है जिनमें से इंकस और स्टेपीज जो हैं ये दो ईयर बोन्स हैं, ठीक है, तो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा, ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। हमारा जो करेक्ट आंसर चला जाएगा that will be option B. इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको इलेवेंथ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 224 पे मिलेगी। आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।